एक आदमे एक लड़की को पैसो के लिए एक घटिया प्रपोजल देता है इसके बाद इनका प्लान से इसे चल रहा होता है पर इसमें एक बड़ा सा ट्विस्ट आता है आज के हमारी मुवी परफेक्ट प्रपोजल ये 2015 की क्राइम थ्रिलर मुवी है इस मुवी में जो ट्विस्ट आता है और इसके बाद जो जो situation होती है ये बहुत ही सही है ये एक मिस्ट्री मुवी है तो इसके बारे में ज़ादा बोलना कुछ गलत हो सकता है तो चली ये शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें मकाओ दिखाय जाता है कसीनो लाइफ, बार लाइफ ये सब हम देखते है इसके बाद हमें एक बार में जी यून जो हमारी मेन क्याइक्टर है ये बियर वेगरा सर्व करते होए दिखती है जब अपने फ्रेंड से बात करे होती है तो उसकी फ्रेंड उसे एक एड़राइजमेंट दिखाती है इस एड़राइजमेंट में लिखा होता है कि एक आदमी की केर करने के लिए एक सिंगल वूमन चाहिए और इंटर्वियू के बाद ही इसका फैसलाओ करेंगे कि उसे जॉब मिला है या नहीं इसकी फ्रेंड कह रहे होती है कि इस इंटर्वियू का मिनिंग ही अलग है बुड़े आदमी को मजे करने है इसलिए उसे लड़की चाहिए इसमें पैसे भी बहुत सारे मिलने वाले होते है ये दोनों जब बात कर रहे होते है तब जीउन का पार्टनर वहात है जीउन का पार्टनर वाज जीउन इन दोनों ने मिलकर ये बार चलाया था ये दोनों profit बाट कर ये बार चलाने वाले थे पर दो-तीन महेने हो चुके है और उसके partner ने उसे कुछ भी profit वेगरा नहीं दिया उल्टा उस पर बहुत सारा करजा है उसके पीछे बीचे मेंस बातरोंग तक चली जाती है ये उसे कहती है कि जल से जल तुम मुझे मेरे पैसे दो ये कहता है कि इसके पास ये पैसे नहीं है पर आज जुवा खेलने के लिए जाने वाला है जुवा खेलेगा और इसे double पैसे हो दे सकता है इनके जो सब पैसे थे इसने जुवे में ही खरच कर दिये है थोड़ी दर में जुवा उनके पार्णर के पास गुंदे आ जाते है इसे बहुत मारते क्यूंकि इनसे भी इसने बहुत सारे पैसे लिये थे जुवन इस आत्मे की पार्णर थी और अच्छी फ्रेंड भी थी इसलिए अब जियून को ही धमकाने लग जाते हैं, यह कहते हैं, इसना जो सब ऐसे लिए थे, यह सब अब तुम्हें पे करने हैं, वरना तुम्हारी लाइफ खत्र में हो सकती है, जियून अब बड़े प्रावलम में फस जाती है, अब क्रेडिट्स रोल होते हैं, और हमें द और जियून कोरियन बोल सकती है, इसलिए इसका एक प्लस पॉइंट होता है, जियून के बारे में सब चीज़े वो पूछता है, जियून से पूछता है, जियून से बारे मदर कहा रहे थी है, जियून के थी है, जब मैं चोटी थी, तभी उनका कार एक्सिडन्ट हो गया थ संग को बहुत बुरा लगता है वो कहता है जब मकाओ के सबसे बड़ी कसीना ओनर के लिए है जब हम इसके बारे में बात कर रहे है तो तुमें लग रहा होगा कि this self-maid man है बहुत बड़ी-बड़ी charities करता है और बहुत अच्छा आद्मि होगा पर ये बहुत ही घटिया आदमी है ये egoistic, सब लोगों पर चिर्णने वाला और किसी को भी कोई भी नहीं समझने वाला एक बहुत ही घटिया इंसान है इसके तुम्हें care करनी है ये इसका job होता है वो जिवन से पोचता है कि तुम्हें क्यों ये job लेना है जिवन कहती कि मेरी financial situation बहुत ही खराब चल रही है मेरे partner ने loan लिया था और मुझे वो pay करना है संग impressed हो जाता है वो कहता है कि तुम बहुत ही straight forward हो ये उसे person आता है जिवन कहती है क्या मुझे ये job मिल चुका है संग कहता है कि नहीं इसमें और भी कुछ चीज़े है संग फिर उसे एक location बदाता है एक hotel में मिलने वाले होते है उसे कहता है कि मैं तुम्हें proposal वहाँ समझाने वाला हूँ तो मैं सिर्फ ये proposal सुनने के लिए thousand dollars में दूँगा जब जिवन evening में अपने friend से बात करती है तो उसकी friend impressed हो जाती है वो कहती है इतने सारे पैसे सिर्फ interview के लिए उसकी friend कहती है कि अगर मुझे है जवाब लगा तुम्हें कुछ भी करने के लिए ready हो सकती हो अब हम देखते हैं कि संग और जिवन की meeting चल रही है संग फिर उसे सब कुछ समझाता है संग फिर कहता है कि मैं जो तुम्हें proposal देने वाला हो अगर तुम्हें uncomfortable लगे तुम कभी भी उठकर जा सकती हो ये thousand dollars किसी को भी ये बात ना बताने के लिए है जिस old man की जी उनको care करने होती है इसका नाम होता है किम संग फिर कहता है किम की family एक accident में मर गई थी उसके बाद ये कभी भी घर ने गया है ये याट पर ही रहता है ये बहुत ही अकेला हो चुका था तो उसके सरवन के साथ ये रहता है एक दिन उसे ऐसे ही याद आ गए वो जब यंग था तब एक लड़की के साथ इसने अनितिक संबन बनाए थे इसी वज़े से उसे एक लड़का भी था यही लड़का संग है जी उनको समझ में नहीं आ रहा होता ये कह का रहा है संग फिर कहता है कि किम के बारे मुझे सब कुछ पता है उसे किस तरह की लड़का पसंद है किस तरह की चीज़े उसे करनी अच्छे लगती है किस तरह की बाते उसे अच्छे लगती है सब कुछ चीज़े मुझे पता है संग को अब किम से बदला रेना है किम की जो सब प्रॉपर्टी है यह संग को नहीं देने वाला यह सब property charity में दे देने वाला है इसलिए संग इससे बदला लेना चाहता है संग कहता है कि तुम्हें इससे शादी करनी है अगर जियून किम से शादी कर लेगी तो सब property जियून को जली जाएगी संग कहता है कि किम जब मर जाएगा तो 50-50 प्रोपर्डी हम बाट लेंगे जिउन कोई आईड़ा पसंद नहीं आता वो उट जाती है यह कहती है कि क्या यह घटिया प्रोपोसल है यह से वो जा रही हुती है संग कहता है कि जाओ जाना है तो जा सकती हो पर फिर भी वो गुंडे तुमारे पीछे ही लगे रहेंगे तुमारे पैसो की प्रोप्लम कोई भी स्वाल ने करने वाला जिउन वहाँ से निकल जाती है जो वो अपने बिल्डिंग में आती है तो उसने रेंड भी नहीं दिया होता उसका landlord उसके पास आता है और उसका शोशन करने ये कोशिश करता है जिउन अब संक का proposal एकसेब करने के लिए ready हो जाती है संक पहले जिउन को shopping करवाने के लिए लेकर आता है उसका complete maker करता है किम को किस Τरह चीए औरते पसन है उस Τरह का उसे वो complete maker देता है जिउन आप याट पराती है उसे जब सब सरवंट्स देखते है तो इन्हें बहुत ही ब्यूटिफुल लगती है किम जब वहाता है तब सब लोग डर कर साइड में हो जाते है किम जिउन से पुछता है कि तुम लेट हो चुकी हो मुझे वेट करवाना ये अच्छा एड़ा नहीं है जिउन कहती है कि एक ओल लेडी थी उसकी में केर कर रही थी और मैंने ओजॉब छोड़ दिया है और यहां आ चुकी हो किम कहता है या तुम्हें पता है कि मैं कितना बड़ा आदमी हूँ सारे कसि नो सारे यार्ड्स वगएरा सब कुछ मैं ओन करता हो किसी ओल लेड़ी के लिए तुम मुझे वेट नहीं करवा सकती है किम फिर उसे इंस्रक्शन देता है किम कहता है कि मैं सीटी बजाऊंगा मैं अगर city बाजाता हो तुम्हें 2 मिनिट में मेरे पास आ जाना है जिउन कहती है कि मेरे services के लिए तुम मुझे pay कर रहे हो तुम मुझे इस तरह से disrespect नहीं कर सकते तुम्हें मुझे सही से treat करना है और ये जो city वेकरा तुम कह रहे हो ये मैं नहीं करने वाली तुम मुझे मेरे नाम से पुकारोगे अगर कोई urgent काम है तुम मुझे call भी कर सकते हो संग ने जिउन को कहा होता है किम बहुत ही ideal है तुम उसे जितना तंग करोगी उतना ही उसका frustration बढ़ता जाएगा वो तुमें पैसे offer करने के कोशिश करेगा और जब उसे पता चलेगा कि पैसो से तुमें वो बाई नहीं कर सकता तब वो तुम से शादी करने के कोशिश कर सकता है यही इनका plan होता है तो यही जिउन अब establish कर रही होती है इस याट की वेटर जिउन को सब जगा वेकरे दिखाती है उसका room भी उसे दिखाती है जिउन को यह जगा बहुत ही पसंद आती है रात में संग और जिउन दोनों deck पर मिलते है संग कहता है तो हमारा first impression तो बहुत ही बढ़िया था जिउन भी डर रही थी पर फिर भी इसने अच्छा impression दिया है संग कहता है कि किम को हमेशा लगता था कि उसके पैसो के लिए सब और दे उसके पास होती है अब उन्हें इसके opposite prove करना है नेज़ दिन जिउन bathing suit में बात विगर लेती है किम उसे ही देख रहा होता है किम के पास जिउन आती है उसका blood pressure वगरा सब को चेक करे होती है तब किम को एक cigarette चाहिए होती है डॉक्टर ने मना किया होता है तो जिउन भी अब मना करे होती है किम अब उसे hundred dollars की note देता है कहता है कि मुझे तुम cigarette दे दो और किसी को भी पता ना मत जिउन कहती है कि मैं यह नहीं करने वाली है किम अपने एक box में से एक ruby diamond वारा necklace निकालता है वो उसे offer करता है जिउन कहती है कि यह बहुत ही beautiful है फिर भी यह offer एक accept नहीं कर सकती है अब किम इस वार बहुत ही चिर जाता है कहते है मैं पैसे पे करता हो मैं जो कहूंगा वो तुम्हें करना पड़ेगा मेरे खिलाफ अगर तुम जाओगी तुम्हारी life में hell बना दूँगा जिउन कहती है हो गया तुमारा और वहाँ से चली जाती है आतमे हम देखते है कि जिउन ने अभी-भी जॉब लिया है तो इसकी welcome party चल रही होती है इस party में संग और जिउन को नाशने के लिए कहती है यह दोनों बहुती beautiful dance करते है जिउन कहती है कि हमारी story तो Cinderella जैसी है तुम अचानक मुझे बचाने के लिए आगए सिर्फ hill तूटना ही missing है और यहाँ इस dance करते हुए इसकी hill भी तूट जाती है नेक्स राथ हम दहीते है किम और उसका captain यह दोनों Korean chess खेल रहे होते है इस याट की waiter जब उसके पास आती है तो किम कहता है कि अब से तुम मुझे लिकर सव नहीं करोगे कीम कहता है कि मुझे दारू के नाम पर पानी नहीं पिना है थोड़ी देर में जीउन भी वहाती है और इनका game देखती है गेम देखकर इसे पता चल जाता है कि captain कीम को हरा सकता है captain को चाल पताती है और कीम सचुन में हर भी जाता है कीम इगोईस्टिक ही होता है तो उसे गुस्सा आ जाता है कीम कहता है कि अगर तुम्हें सच मुझ में इतना game ये पता है तो तुम क्यों नहीं खेलती कीम मजग करता है कि आरते हमेशा purse, traces, इस तरह की चीजों के पीछे ही भागती है इन दोनों की बेट लगती है अगर जीओन जीद गई तो कीम से वो कुझरी मांग सकती है और अगर कीम जीद गया तो जीओन को सैलरी नहीं देने हला game चलता है और जीओन इसमें जीद जाती है जीओन कीम को कहती है कि तुम्हारे रूम में पियानो है जो तुम कभी भी नहीं बचा दे ये पियानो वो मांग ले थी है इसा करने के लिए संग नहीं उसे कहा होता है अब सब नोकर लोग सिरेस हो जाते और वहाँ से चले जाते थोड़ी देर में जीओन वेटर से बुछती है कि ऐसा क्या हो गया है ये वेटर कहती है कि किम अपनी फैमिली के लिए पियानो बचाता था उनका एक्सिडन्ट हो गया इसके बाद कभी भी उसने पियानो नहीं बचाया है जीओन को बहुती बुरा लगता है ये वेटर वर्डर करती है कि वो उसके दारों में पानी मिलाती थी ये किम को किसे पता था ये पॉइंट आप ध्यान रखना ये मूवी के लास में आपको पता चलेगा जीओन फिर किम के पास आती है और उसे सौरी कहती है किम कहता है कि मुझे भी जादा पास में ड्वेल नहीं करना चाहिए जियून कहती है कि मैं यह सब कुछ समझ सकती हूँ उसकी मदर का भी एकसिटन्ट हुआ था जब इस स्कूल में थी तभी इसके टीचर ने उसे बताया था पुरे रास्ते भर इसे कुछ भी मालूम ही नहीं था इस सब से यह भी गुजर चुकी है किम कहता है कि इस तरह की बाती उसे पसंद नहीं है उसे वहाँ से निकल जाने के लिए किम के लिए जियून को बहुत बुरा लगता है रात में संग जियून से मिलता है जियून उसे पूछती है तो यह मुझे पहले बता देना चाहिए था संग कहता है कि अगर मैं तुम्हें पहले पता देता तो अब जो natural effect आया है यह नहीं आपाता जिउनको कहता है तुम्हें emotional नहीं होना है हम जो कर रहे हैं यह strictly professional हमें रखना है यह जब बात कर रहे होते हैं तो yard का servant यहां आ जाता है इने देख सकता है तो यह दोनों छूप जाते है एक दूसरे के पास आ जाते है संग इसे kiss करने वाला होता है पर अपने आपको यह रोक लेता है अब नेक्स दिन सुबह हम देखते है कि किम fishing कर रहा होता है fishing करते वक्त एक बड़ा सा fish उसके हाथ लगता है यह fish बहुत ही बड़ा होता है और इसकी वज़े से इसकी whale chair हीलने रग जाती है यह नीचे पानी में गिर सकता है पर फिर भी यह fish छोड़ने रहा होता जिम इशारे इशारे में एक सर्वन को कहती है कि इसकी string ही तुम काट दो अब किम इस सर्वन पर बहुत ही चीट जाता है बखेता है कि अभी क्या भी जाओ और ओफिश लेकर आओ अगर तुम यह नहीं कर सकते तुम यह steak खाना पड़ेगा यह जो सर्वन्ट है यह पाकिस्तानी होता है और कोरियंस को लगता है कि पाकिस्तानी लोग steak नहीं खा सकते डायरेक्टर को पता नहीं होगा एनिवे यह इसे steak खाने के लिए मजबूर करता है यह मुव में तो लेता है पर एक खानी रहा था जून कहती है कि तुम यह गलत कर रहे हो यह सब अब बन करतो किम इस और बहुत ही जिर जाता है वो कहता है कि इस yard का owner मैं हूँ मेरे लिए कोई भी decision नहीं ले सकता मैं जो कहूंगा वह ही होगा यह बहुत ही जिर जाता है और सब कुछ खाना में गरा नीचे गिरा देता है जियून को भी यहाँ से निकल जाने के लिए कहता है जियून अब यह job छटकर घर आ जाती है संग और वो दोनों पास आ चुके थे इसकी भी उसे याद आती है संग राद में इसके पास आता है वो कहता है कि अब तुमें job पर फिर से वापस आ जाना चाहिए जियून कहती है कि यह मैं नहीं कर सकती है संग उसे फिर से पैसो का लालज देता है जियून कहती है कि इतने सारे पैसे है यह पता है मुझे पर अगर मैं उसे शादी करूँगी फिर भी और 10-12 साल जीएगा तब तक यह मेरी life hell बना देगा इसके साथ मैं कभी भी नहीं जी सकती संग कहता है कि क्या तुम कह रही हो क्या उसे मार देना चाहिए जियून कहती कि अगर वो मर गया तो यही सही होगा यह ओफर नहीं लेने वाली तो संग यहां से चला जाता है राद में कीम को बहुत ही बुरा लगता है आपको सही रास्ता दिखाती थी कोई भी गलत चीज़े करने से आपको गाइड करती थी उसी तरह से जियून थी जियून ने कुछ भी गलत नहीं किया यह उसे समझा रहा होता है किम भी इस वार बहुत ही थोट देता है किम नेक्स दिन जून के पास आ जाता है जून को कहता है कि फिर से तुम याट पर वापस आ जाओ उसे इसके लिए वहाँ सारे पैसे देने वाला होता है जून कहती है कि अगर फिर से तुमने पैसो की बात की तो वहाँ से वह चली जाएगी कीम कहता है कि life में मैं rootless था, business वेगरा सब कुछ समाल रहा था और मैं लोगों को push कर रहा था मुझे हमेशा से लगता था कि औरते मेरे पास सिर्फ मेरे पैसों के लिए आती है और तुम बहुत ही अलग हो इसलिए अब June को marriage के लिए प्रोपोस करता है June 20 के लिए हाग कर देती है और अब इनका marriage होने वाला है कीम को जब संग ready कर रहा होता है तो संग एक कैसिनो के बारे में पोचता है वहाँ और एक नया manager लगने वाला होता है ये कसी नो किम संग को नहीं देता तो उसकी एक सरवन को दे देता है किम को कहता है कि उसने तुमसे ज़्यादा मुझे सव किया है वो हार्ड वर्किंग भी है उसे नहीं लगता कि संग कुछ भी सही से समाल पाएगा वो कहता है कि तुम तुम्हारी मदर की तरह ही वीक हो संग इस पर नाराज हो जाता है वो कहता है यह तुम्हारे पास हूँ यह तुम्हारे पैसों के लिए ही हूँ मेरी मदर तुमसे बहुत ही प्यार करती है तुम्हें मेरी मदर के बारे में कुछ भी बात नहीं करनी है वो तुमसे प्यार करती थी इसी वज़े से उसने मुझे बर दिया था वो 30 साल तक तुम्हें याद करती रही आसमें उसके इलाज के भी हमारे पास पैसे नहीं थे इसी वज़े से वो मर की इसके बाद हम देखते हैं कि कीम और जियून की शादी हो जाती है रात में जब वे दोनों बात कर रहे होते हैं तो कीम जियून से कहता है कि अब सब रिपोर्टर्स तुमारे पीछे होंगे यह सब तुम्हें सिंड्रेला पुकार रहे है तुम्हारे उपर बहुत सारे आर्टिकल्स अभूंगे किम सिंडरेले के बारे में कहते हुए कहता है कि जब सिंडरेले का शूस टूट गया था और जब वो प्रिंस से फिर से मिल नहीं पाती तब उसके पास दो आप्शन्स थे वो मीरर में देख सकती थी और जिस तरह से वो पिटी थी उसे याद कर सकती थी दूसरा ओप्शन था कि उसकी स्टेप मदर के साथ जब वो रह रही थी वैसे वो अपने आपको दिखा सकती थी वो अपने आपको इस मिरर में देख कर बदल सकती थी उसे जिस तरीकी का परसन बनना था, उस तरीके का परसन वो बन सकती थी, यह इसकी चोईस थी, जीउन कहती है कि क्या यह सचमें में पॉसिबल है किम कहता है कि हा, मेरी एक इंप्रॉई थी जो सरकस में काम करती थी, उसने लॉयली मुझे सर्व किया और इसके बाद मैंने अब उसे कसिनो दे दिया है इसके बाद हम देखते हैं कि जब यह सेलिब्रेशन खतम हो जाता है तब याड के डेक पर संग और जीउन मिलते हैं, संग कहता है क्या तुम अब हमारी डील भूलतो नहीं जाओगी न जीउन कहती ही कि नहीं, ऐसा नहीं करूंगी, संग इसके पास आता है और इसे किस करता है, नेक्स दिन सुबा जीउन उठती है और किम को देखती है तो किम मर गया होता है, इस संग को पास बुलाती है और संग भी इस वर बिलिव नहीं कर पाता, संग कहता है कि किम ने अपनी विल चेंज कर दी थी उसके मरने के बाद तुम्हें ही ये विल मिलने वाली है पर अभी तक इसके ओफिशिल सब कुछ काम हो नहीं गया है ये जब समुन दर से सिटे में पहुचेंगे इसके बाद ये सब काम वो कर सकता है संग जियून से कहता है कि जब तक ये ओफिशिल नहीं हो जाता तब तक हमें ऐसे प्रिटेंड करना है कि अभी भी किम जिन्दा है किसी को भी अंदर मत आने देना जियून उस पर डर गई होती है यो नहीं कर सकती पर संग उसे मोटिवेट करता है और वहाँ से चला जाता है जियून अब किम को रेडी करती है किम बहुत ही बिमार है और किसी से वह बात नहीं करना चाता इस तरह से वह ब्रिटेंड कर रही हुती है जब ये शेर पोजाते तो संग कहता है कि अब तुम्हें किम को घर लेकर जाना है जियून कहती है कि ये कैसे पॉसिबल है ये वो नहीं कर सकती संग कहता है कि अगर तुमने इसे नहीं किया तो सब कुछ हमारा वेस्ट हो जाएगा तो तिन अवस की बात है तुम इसे घर लेकर जाओ सब फॉर्मेलिटीस कंप्रिट करकर मैं फिर से वापस आ जाओंगा जियून फिर कीम को विल्चेर बा बिठा थी है और सब सर्वन को बिलीव करवा थी है कि ये बहुत ही जादा बीमार है और किसे से भी बात नहीं कर पाएगा जब एक घर पर आते है तो कीम की जो सर्वन थी जो इसे बहुत ही लॉयल थी वो वहाँ होती है ये कहती है कीम को जो फेवरेट है वो मैंने बनवाया है कीम हमेशा जब घर आता है तो तुरांत खाना खाता है जियून कहती है कि आज ऐसा नहीं होगा वो अपने रूम में ही खाना खाएगा इस सर्वन कहती है कि ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ है जियून कहीं थी है कि अब मैं इसकी वाइप बन चुकी हो जो भी होगा वो मेरी तरीके सी होगा संग जियून के पास आता है जियून उसे फिर से बोचती है तो किम कहता है कि अभी थोड़ा ही टाइम लगने वाला है संग उसे कहता है किम की डेध कल रात ही हो चुकी थी अगर पुलिस ने आटोपसी की तो उन्हें पता चल सकता है कि किम की डेध अभी नहीं हुई है हमें अब इस आटोपसी को जलावा देना है इसलिए हो कहता है कि फूड अब तुम मंगवा लो एक ट्यूब वो जियून को देता है और कहता है कि इस ट्यूब से तुम इसे खाना खिलवाओ किम ने खाना खाया था तो इससे फ्रूव हो सकता है कि वो अभी तक जिन्दा था जिउन तो पहली मना ही कर रही हुथी है पर संग उसे कन्विंस करकर वहाँ से चला जाता है जाते वक्त संग को सरवन भी मिलती है सरवन कहती है कि आज मुझे कुछ गड़बर लग रही है किम उसे मिलनी रहा संग कहता है कि अगर तुम्हें उसे मिलना है तो तुम मिल सकती हो पर वो सोया हुआ है पिछली बार जब तुमने उसे जगाया था तब कितना बड़ा तमाशा हुआ था कि तुम्हें याद है इस सरवन फिर डर जाती है और अंदर नहीं आती थोड़ी देर में हम देखते है कि घर में एक आदमी आता है जिउन दरवाजा खोलती हो और कहती है क्या तुम आटोपसी करने वाले हो या कहता है कि नहीं मैं पुलीस वाला हूँ या कुछ तो गडबर चल रही है यह मुझे पता है डेड बॉड़ी अंदर देखकर अब जिउन को अरेस्ट कर लेता है जिउन के उपर डिरेकली मर्डर का इलसाम वो लगा रहे होते है जिउन के बात्रों में उन्हें ट्यूब्स वेगरा मिली थी यानि किम पहली मर चुका था सब सर्वंट से भी इन्होंने पूछा है जिनसे पता चल चुका है कि जिउन ये कवर अप कर रही थी जिउन बहुती डर जाती है क्योंकि इस पर सिरेज चार्चे सब लग सकते है जिउन अब डर जाती है ये सब कुछ सच-चच बता देती है ये कहती है कि सब कुछ सच अब तुम इन्हें बता दो सब कहता है कि तुम जो बोल रही हो ये मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा जिउन बहुत डिस्टब हो जाती है और वही गिर जाती है इसे होस्पिटल में एडमिट किया जाता है वह उसे संग मिलने के लिए आता है संग उसे कहता है कि दो विल भात थे ही नहीं जो पहली विल थी यही ओरिजिनल विल थी इसमें लिखा हुआ था कि किम अगर मर गया तो सब प्रॉपर्टी चैरिटी को चली जाएगी पर अगर इसने शादी की तो उसकी वाइफ को सब प्रॉपर्टी मिलने वाली है जिउन कहती है कि फिर तुमने ऐसा सब कुछ क्यों किया संग कहता है कि सब प्रॉपर्टी तुमारे नाम पर है पर तुमने अब मर्डर किया है तो यह प्रॉपर्टी तुम्हें नहीं मिलेगी किम का नया predecessor मैं ही हूँ सब property अब संग को मिलने वाली है संग कहता है कि सालों से मैं इसका planning कर रहा था और 50% में तुम्हें कैसे दे सकता हो पास मैं उने देखा था कि जिउन याद छोड़ कर घर पर आ गई थी जब संग उसे मिरने के लिए आय था तो जिउन बोली थी किम अगर मर गया तो अच्छा होगा यह सब संग ने record कर लिया था यह पुलिस को दे देता है अब जिउन के खिलाफ सही से evidence मिल चुका है तो वो जेल में उसे रख देते है जिउन से मिलने के लिए जो घर पर काम करने वाली सर्वन थी वो मिलने के लिए आती है जिउन इसे कहती है यह जो सब हो रहा है यह सब गलत है मैंने कुछ भी नहीं किया है यह सर्वन इस पर believe नहीं कर रही होती है जिउन कहती है कि अब truthful होना यही मेरे पास एक option है जैसे सिंड्रेला ने डिसाइड किया था कि उसे क्या बनना है इसी तरह से अब मुझे डिसाइड करना है यह जो सर्वन थी इसको किम सिंड्रेला बुलाया करता था इसे लिए यह सर्वन अब इस पर believe करने लग जाती है जिउन कहती है कि मुझे किम की funeral पर ले कर जाओ वहाँ पर किम की याड पर काम करने वाले जो भी सब सर्वन है यह सब अवलेबल है इन से बात करकर murder किस ने किया है यह figure out कर सकती है सर्वन भी अब इस पर believe करने लग जाती है एक बड़ा सा lawyer बुलाती है और जिउन को किम की funeral पर ले कर जाती है इस funeral पर याड के वेट्रेस से जून मिलती है यह वेट्रेस उसे कहती है कि मैंने कभी believe नहीं किया कि तुम यह कर सकती हो मैं तुम पर 100% believe करती हो यह इसे एक bag देती है यह कहती है कि मैंने तुम्हारे बहुत सारे photos ले थे यह सब इस bag में होते है किम का एक कुटा भी था यह इस वेट्रेस के पास है यह वेट्रेस कहती है कि इस कुट्टे का क्या करना है यह मुझे समझ में नहीं आ रहा जून कुछ भी नहीं कहती और वहां से निकल जाती है इस funeral पर पाकिस्तानी सरवन संग से मिलता है ये कहता है कि याड पर कुछ गढ़बर था इसके लिए इसके पास कुछ evidence है संग इसे बात करना चाता है संग इसे बात करने के लिए गारे में बिठाता है उसे मार ढलता है जंगल में जाकर इसकी body वो काड़ रहा होता है जून इस funeral से भाग रही हुती है तो इति पुलिस इसे पकड़ लेते है जब PULK की कार में होती है तो सब फोटोग्राप्स देख रही होती है यह फोटोग्राप्स देखकर इसे अजीव लगते है यह अब दिमाग चला थी है वगेसे पता चलता है कि कुट्ते के उपर एक क्लिप थी इस क्लिप में कैमेरा हो सकता है और इसी कैमेर से फोटोग्राफ्स लिए गए थे अगर ये कुटा इसी मिल गया और ये क्लिप सो अजीव कर पाए तो इनोसंड है ये पता चल जाएगा हमने मुवी के फर्स में देखा है कि वेट्रेस दारों में वाटर मिक्स कर रही थी ये किम को पता चल गया था किम को एक कैसे पता है ये उसे मालूम नहीं है अब हमें पता चल चुका है कि जो डॉक था यहामेचा सब पर सर्वी लेंस रखता था किम ने इस कैमेरे की विडियो टेप में ही ये सब देखा था जिवन पुलिस से फोटोग्राफ्स मांगती है पुलिस से दे नहीं रहे होते गाड़ी जलाने वाले ड्राइवर को धक्का लग जाता है और ये इंजोर हो जाता है इसी वज़े से इस गाड़े का एक्सिडंट हो जाता है जिवन वहाँ से भाग थी है और एक गाड़ी चुरा लेती है ये वेट्रेज को कॉल लेगा थी है और कहती है कि तुम कुत्ता लेकर याट पर आ जाना संग भी इसी याट पर आया हुआ होता है यह वेटरेज अपने boyfriend के साथ इस yard पर आई हुए होती है संग जब इन दोनों को देखता है तो इसके boyfriend को मार देता है एक कुत्ता लेकर वहाँ से भाग रही होती है तो जिवन वहाँ आ जाती है जिवन इक कुत्ता लेती है और इसी yard में छिप जाती है संग इसे ढूनता है और मार नहीं वाला होता है तब ये कुता छोड़ते थी है संग distracted हो जाता है जिवन उस वर वार करती है पर उसे मार नहीं पाती है संग उसे पकड़ लेता है उसका गड़ा दबा रहा होता है तब ही वेटरेस एक बड़ी सी चीज लेती है और संग के सर में डाल देती है संग यही पेवोश हो जाता है जो कुत्ते की क्लिप में कैमेरा था इसे साफ साफ दिखाए देता है कि किम को संग नहीं मार दिया था अब पुलिस के पास सही से एविडेंस मिल चुका है तो जीवन अफ्री हो चुकी है किम की प्रॉपरड़ उसे मिलने वाली थी अब वो उसे मिल जाती है संग जेल में जीवन संग से मिलने के लिए आती है संग कहता है कि जब मैं तुमसे पहली बार मिला था, तब केसे situation थी, तुमसे कुछ भी पता नहीं था, अब जियून बहुत ही powerful बन चुकी है, जियून कहती है कि क्या तुमसे मारनी की जरूरत थी, संग कहता है कि मेरी मदर जो बिमार थी, तो मैंने किम को लेटर लिखा था, जियून वहां से जा रही होती है, तो संग कहता है कि हमेशा तुम्हें एक चीज यात रखना, तुम्हें यह जो सब मिला है यह मेरी वज़े से ही मिला है, जियून इस पर हसती है और यहां से चली जाती है, इसका मतलब है संग अगर किम को नहीं मारता तो यह उसे मार ही द मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और ही नहीं मुई के साथ तो अबते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये